नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसको लाइक, शेयर और subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलें। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। शिक्षण योजना कक्षा सात, विषय हिंदी, समय चालीस मिनट, लर्निंग आउटकम। बच्चे दूसरों के द्वारा बताए गए अनुभवों को सुनकर अपने शब्दों में लिख लेते हैं। बच्चे विभिन्न प्रकार की पठन सामग्री जैसे कहानी, कविता, लेख, निबंध, व्यंग्य, आत्मकथा आदि की सूक्ष्मता से जांच करते हैं एवं विश्लेषण करते हैं। प्रकरण मैं कवि कैसे बना। सहायक सामग्री पाठ्यपुस्तक, शामपट, चौक, डस्टर, दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं, इसमें चरण, समय और आकलन के तरीके। पहले है शिक्षण के प्रारंभ में बच्चों के पूर्व ज्ञान का पता लगाने के लिए शिक्षक उन्हें कुछ शब्द देकर कविता बनाने के लिए कहेंगे। इसके लिए हम गतिविधि कराएंगे, बच्चों को कुछ शब्द देंगे जैसे चमचम, गड़गड़, छमछम, धड़क धड़क। तो बच्चे कविता बनाने का प्रयास करेंगे जैसे बिजली चमकी चमचम, बादल गरजे गड़गड़, पानी बरसा छमछम, दिल धड़का धड़क धड़क। तो और भी बच्चे अन्य प्रकार से कविता बनाने की कोशिश करेंगे। शिक्षक बच्चों से इन शब्दों का प्रयोग करते हुए कविता बनाने का प्रयास करने के लिए कहेंगे। इसकी अवधि रहेगी पाँच मिनट। आकलन के तरीके, परिचर्चा तथा सहभागिता। इसके बाद बच्चे उत्सुकतापूर्वक कविता बनाने का प्रयास करेंगे। शिक्षक बच्चों का प्रोत्साहन वर्धन करेंगे तथा उनसे प्रश्न पूछेंगे जैसे बच्चों, कविता बनाने के लिए क्या गुण सीखने चाहिए। यह बच्चों के लिए एक समस्यात्मक प्रश्न होगा। शिक्षण के दौरान शिक्षक छात्रों को बताएंगे कि आज हम मैं कवि कैसे बना नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ एक आत्मकथा है। इस पाठ के लेखक श्री गोपाल प्रसाद व्यास जी हैं। प्रस्तुत आत्मकथा में गोपाल प्रसाद व्यास जी ने अपने बचपन में कवि बनने की लालसा का प्रस्तुतिकरण बड़े ही रोचक ढंग से किया है। इसकी अवधि 25 मिनट रहेगी शिक्षण की अवधि, और आकलन के तरीके में अवलोकन तथा सुनकर।
शिक्षक पूरे हाव भाव, आरोही अवरोही क्रम तथा उचित उच्चारण के साथ पाठ का वाचन करेंगे। शिक्षक छात्रों को बताएंगे कि श्री गोपाल प्रसाद व्यास जी ने इस आत्मकथा अंश में अपने बचपन की एक घटना का उल्लेख किया है कि किस प्रकार उन्होंने अपनी पहली कविता लिखी और मंच पर सुनाई। लेखक ने अन्य कवियों के छंदों को अपने नाम से सुनाने की गलती को अपने कक्षा अध्यापक के सामने स्वीकार कर उसका निराकरण पूछा। कक्षा अध्यापक ने उनको कविता बनाने का गुर सिखाया, बताया कि जो समस्या कविता बनाने को दी जाए उसकी चार तुके बनाकर लिख लेना। छंद में चार पंक्ति और इकतीस अक्षर होते हैं, यह बात ध्यान रखना। लेखक ने कविता बनाने का यह गुर अच्छी प्रकार समझ लिया। कवि सम्मेलन में छोटे बालक के मुख से समस्या पूर्ति सुनकर लोगों ने बड़े आश्चर्य से खूब तालियां बजाईं। इस प्रकार पहली कविता से ही लेखक को कवि की पदवी मिल गई। इसके पश्चात शिक्षक छात्रों से पाठ में आए कठिन शब्दों के अर्थ श्यामपट्ट से देखकर लिखने के लिए कहेंगे। श्यामपट्ट का है शब्दार्थ खुशामद, इसका अर्थ है चापलूसी, पावस यानी वर्षा ऋतु, नुमाइश प्रदर्शनी, आर्द्रता नमी, हृदयंगम हृदय में अच्छी तरह बैठा हुआ या भली प्रकार समझ में आया हुआ। शिक्षण के पश्चात शिक्षक छात्रों को दीक्षा ऐप पर पाठ से संबंधित वीडियो दिखाएंगे तथा छात्रों को समूहों में बांटकर कविता बनाने की प्रतियोगिता कराएंगे। इसकी अवधि पाँच मिनट। आकलन के तरीके अवलोकन तथा सहभागिता। इसके बाद है प्रदत्त गृह कार्य। पाठ में से छांटकर तत्पुरुष समास के पांच उदाहरण लिखिए। और दूसरा है निम्न मुहावरों के अर्थ लिखिए और इनका प्रयोग अपने वाक्यों में कीजिए। पहला है मूड़ मुड़ाते ही ओले पड़ना, काठ मार जाना, चोर से साहूकार होना। इसकी अवधि है पाँच मिनट। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।